पता है। लेकिन उस रिसर्च में मैंने देखा कि चार महीने के एक बच्चे को सर पे लोहे का सलिया मार के मार दिया गया। आठ बच्चों को उनकी माओ से छीन के आग में फेंक के जिंदा जला दिया गया। और कई ऐसे एपिसोड, कभी बावन जवानों को मारा, कभी छत्तीस जवानों को शहीद किया, कभी दस पुलिस वालों को शहीद किया। एक निरंतर हिंसा का माहौल वहाँ पे चलता रहा। आज जब हम ये बात कर रहे हैं, आज वहाँ पे एक व्यक्ति को मार दिया गया इस धारणा पे कि वो एक पुलिस का इन्फॉर्मर था। पिछले महीने में चौदह लोगों से ज़्यादा को मार दिया गया, जिसमें चार हमारे जवान भी थे। और इसका एक दूसरा पहलू मैंने देखा कि वहाँ bastar में आप सड़कें नहीं बना सकते, सड़कें बनाएंगे तो नक्सली गोली मार देंगे, स्कूल बनाने जाएंगे तो बम लगा के उड़ा देंगे, अस्पताल नहीं बनाने देंगे, मोबाइल टावर नहीं लगाने देंगे, पानी की लाइनें नहीं बिछाने देंगे। तो बहुत और इनको जो शहरों में बैठे हुए जो लेफ्ट लिबरल इंटेलेक्चुअल्स हैं, वो कहने की कोशिश, एक नैरेटिव बिल्ड किया जा रहा है कि ये गरीबों के लिए लड़ने वाले लोग हैं, ये गरीबों के लिए सरकार की एट्रॉसिटीज से लड़के गरीबों का विकास करने के लिए वहाँ मेहनत कर रहे हैं। तो ये कैसा विकास है जिसमें आप सड़कें नहीं बनने देते, स्कूल नहीं बनने देते, अस्पताल नहीं बनने देते। तो एक बहुत बड़ा नेक्सस हमारे देश को नुकसान पहुंचाने के लिए ऑपरेट कर रहा है, शहरों में भी और bastar में भी नक्सलियों द्वारा। तो मुझे लगा कि ये फिल्म बनाना मेरे लिए बहुत बहुत ज़रूरी है। आप सोचिए कि भारत का झंडा आप bastar में नहीं फहरा सकते। पिछले साल उन्नीस स्कूलों में पंद्रह अगस्त को bastar में भारत का झंडा फहराया गया, जिसे बहुत बड़ी उपलब्धि माना गया। लेकिन साढ़े तीन हजार गांव आज भी ऐसे हैं जहां हम भारत का झंडा नहीं फहरा सकते। तो ये कितनी चिंता की बात है, ये हमें सोचना चाहिए। वहाँ एक नियम बनाया गया है कि हर फैमिली को अपना एक बच्चा नक्सलियों को देना पड़ेगा और अगर नहीं दिया तो पूरे फैमिली को मार देंगे। और ये लोग बात करते हैं कि हम गरीबों के विकास के लिए यहाँ है या गरीबों को बचाने के लिए यहाँ है। तो मुझे लगा कि एक नैरेटिव जो बिल्ड हुआ है दशकों से, उसे तोड़ना बहुत ज़रूरी है। हमारे देश को इस विषय के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और इसलिए हमने ये फिल्म बनाई है। बहुत डिफ़िकल्ट फिल्म थी, लेकिन मुझे लगता है कि हम कहीं पहुँचे हैं और ये देश ये फिल्म देखेगा। आप सब लोग अगर ये फिल्म देखेंगे तो मुझे लगता है कि एक नया नज़रिया हम सबके सामने खुलेगा और हम सबको मिलके कोशिश करनी पड़ेगी कि ये जो समस्या है नक्सलवाद की, उसे हम हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करें। आज की तारीख में ये समस्या भारत की इंटरनल सिक्योरिटी की सबसे बड़ी समस्या है और इसे हल्के में नहीं लेना चाहिए। बस इतना ही मैं कहना चाहूँगा। Thank you very much.
बहुत खूब sir, I think you've always been inspiration to many, I think including me one of them. You always inspire with the piece of work that you've done on celluloid 70 mm. But Vipul sir, because आप uh, बहुत लोगों को इंस्पायर करते हैं, मगर bastar thenaxalstory uh, इसको बड़े पर्दे पे लाने के लिए किस चीज़ ने आपको सही मायने में इंस्पायर किया? काफ़ी हद तक आपने हमें आइडियाज़ दिए हैं, मगर एक
यही, यही सारी बातें हैं। देखिए, मैं पहले भी जो फिल्में बनाता था, चाहे हॉलीडे हो, चाहे नमस्ते लंदन हो, चाहे कमांडो हो, फोर्स हो, उसमें भी एक पेट्रियाटिक कलर होता था।
राइट,
मैं शुरू से ब-, मतलब बचपन से मैं एक पेट्रियाटिक इंसान हूँ, मेरे देश से बहुत प्यार करता हूँ।
dynamic and very versatile, ladies and gentlemen, that's Adah Sharma. Give it up, ladies and gentlemen, for this powerhouse of talent who has given the spectacular Kerala Stories. Warm welcome, Adah. And of course, you know, after looking at the trailer, we can't really believe it's the same Adah Sharma, because you've given, you know, uh, goosebumps, literally, as I said, chills down the spine. So, uh, you know, एक सवाल जो हर कोई जानना चाहेगा, हर एक भारतीय नागरिक जानना चाहेगा कि adahsharma को आखिर नीरजा माधवन बनने के लिए इन bastar thenaxalstory किस चीज ने इंस्पायर किया एंड किस तरह से आपने तैयारी की इसको बखूबी बड़े पर्दे पे निभाने के लिए?
नमस्ते, thank you all for coming here. And, uh, पहली बात तो बहुत सारे लोग मुझे बोलते हैं कि हॉरर movie करो, अभी मैंने किया है तो आप प्लीज़ जाके देखो। ऑफ कोर्स मैंने जो पहले हॉरर movie किया था वो, um, फिक्शनल था, ये रियल लाइफ पे है। एंड बहुत सारे लोग मुझे बोलते थे कि ट्रेलर देखने के बाद सबको अच्छा लगा, पर बहुत सारे लोग बोले इतनी डरावनी फिल्म आप क्यों कर रहे हो, कैसे कोई देखेगा। एंड डरावनी है एंड डरावनी होनी चाहिए, because we are talking about हमारे 76 जवान जिनको मारा गया था, तो वो एज अ लाइन ऑलरेडी डरावनी है। तो अगर आप, uh, फिल्म में ट्रांसलेट कर रहे हो तो बड़ा मुझे विश्वास है कि, uh, भारत में ऐसे लोग हैं जो बहुत, uh, दिल के स्ट्रांग हैं एंड, uh, आप ही वो हो जो, um, उन तक लेके जा सकते हो। जैसे सर ने कहा कि केरला स्टोरी भी, um, हम लोग एक्चुअली जब बना रहे थे, जब, uh, सर से पहली मीटिंग हुई थी, he said that, uh, we are making a small festival film and it's a small intimate festival film जो शायद कुछ फेस्टिवल्स में रिलीज़ होगी। हम लोग ने सब पूरी जान लगा के एक्टिंग करी थी तब, but, uh, I am very happy to say कि आप लोग ने इतना बड़ा बना दिया, uh, भारत के सभी ने इतना बड़ा बना दिया। And, uh, with Bastar, I remember Kerala Story का पहला दिन I was there, एक रूम में हमारा शूट था, वो जेल का सीक्वेंस, uh, एंड मेरे सामने 3 लोग थे। bastar में मैं पहले दिन गई एंड 150 एक्टर्स थे सेट पे, तो, uh, या तो सब नहीं आ पाए, of course we wouldn't fit on the stage.
Wow.
मैं रिप्रेजेंट कर रही हूँ, All the actors who are not present here. बहुत सारे बहुत टैलेंटेड uh, लोग हैं हमारे फिल्म में, तो I really hope कि आप लोग फिल्म देखें और सपोर्ट करें। और I have to say big thank you to all of you. Trailer देखने के बाद मीडिया वालों ने बहुत सपोर्ट किया, बहुत अच्छी अच्छी बातें लिखी, एंड आप लोग ही वो ज़रिया हो जो हम एक्टर्स को या हम movie, हमारी movie आप लेके जा सकते हो ऑडियंस तक। तो आपका ओपिनियन एक्चुअली वो um, लोगों का ओपिनियन इन्फ्लुएंस होता है आपके ओपिनियन से। तो I know that you guys will really take this to the right place. Thank you.
क्या
लगा कि क्योंकि हमारा ये जो गाना है ये एक ट्रिब्यूट है हर माँ को, हर फैमिली मेंबर को जो अपने बच्चों को खोते हैं। एक माइंडलेस वायलेंस का जो सिलसिला चल रहा है उसमें आ, आप सोचिए कि पाकिस्तान के साथ जो तीन युद्ध हुए उसमें हमने 8,700 के करीब जवान खोए हैं, लेकिन देश के अंदर हमारे ही देश के लोगों ने हमारे देश के 15,000 से ज़्यादा सिक्योरिटी ऑफिसर्स को शहीद किया है। तो ये गाना जो है ये हम चाहते थे कि इनको बुला के इनको समर्पित करें और इनके थ्रू हर उस सिक्योरिटी ऑफिसर के फैमिली को समर्पित करें जिन्होंने किसी ना किसी को खोया है। So please let them come on the stage and we are going to go off the stage. गाना इसके बाद हम प्ले करेंगे दो बार। आफ्टर that कुछ कहानियां ये लोग नरेट करेंगे। प्लीज कम।
तालियां मैं चाहूंगा कि सभी मीडिया फ्रेंड्स जोरदार हो जाएं, because ये छत्तीसगढ़ से स्पेशली हमारे लिए आज यहाँ पे मौजूद हुए हैं।
इन सब के लिए बहुत मुश्किल घड़ियां रही हैं, तो हम दो बार गाना प्ले करेंगे और उसके बाद हम कुछ कहानियां सुनेंगे इन्होंने क्या झेला है। And then of course if you have any questions for any of us, please आइए, प्लीज बैठिए। Can we have the song please now once everybody seated? Ashin बिठा दीजिए।
Lights off, please, once they settle down. Slowly, yes. This lovely song once again, ladies and gentlemen, because now we have Jessica who's gonna share with us. मैं चाहता हूँ जेसिका, आप हमारे साथ, uh, कुछ शब्द साझा करें।
Um, uh, of course, you know, it's, it's a very emotional moment for Jessica, and, uh, um, it's, it's given us goosebumps and made everybody speechless. So.
ये मूवमेंट आज तक मतलब ऑलमोस्ट लाइक पचपन छप्पन साल जैसे ये मूवमेंट इवॉल्व होता गया पूरे देश में, नॉर्थ बंगाल से साउथ बंगाल आया, साउथ बंगाल से बिहार, फर्दर साउथ झारखंड गए, झारखंड से कालाहांडी, कोरापुट, सुंदरगढ़, बोलांगीर, मालकानगिरी उड़ीसा में, उसके बाद गढ़चिरौली, पालघर महाराष्ट्र की, और साउथ गए तो bastar आया, छत्तीसगढ़ की सदर्न पोर्शन आया, उसके बाद खमाम जो आज आंध्र प्रदेश में है, तेलंगाना, ऑलरेडी तेलंगाना में तेभागा मूवमेंट चल ही रहा था करीबन डेढ़ सौ साल से, जो ज़मीन की बंटवारा कैसे होगा, ज़मीन की जो, जो उगाई होगी उसकी बंटवारा कैसे होगा, इसके ऊपर आ, आ, बहुत दिन से तेलंगाना में मूवमेंट चल ही रहा था और वो अब तक केरल तक गए। तो ये जो लंबा जर्नी था और ये जो एक आप अगर इंडियन मैप में देखेंगे ये एक गलियारा जैसा है जिसको रेड कॉरिडोर बोला जाता है। तो उस समय पे मतलब इमरजेंसी की आसपास में करीबन 143 districts of the country E E W E का हिस्सा था, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म की एक, एक, एक कैटेगरी बनाया गया था आ, भारत सरकार में, उसकी आ, हिस्से में आता था। तो आ, और, और बहुत ज़्यादा इसका पॉपुलैरिटी हो गया था क्योंकि देश में उस समय पे देश समहाउ ठीक नहीं चल रहा था। बेरोजगारी बोलिए, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम बोलिए, कुछ भी एस्पेक्ट में इस देश में बहुत खोप था, बहुत गुस्सा था लोगों की मन में, एक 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 किस्म की एजिटेशन में सब लोग बाहर आना चाहते थे। तो ये मूवमेंट, ये आइडियोलॉजी उस मूवमेंट को पकड़ लिया था। लेकिन आपको ये जान के, ये जानना जरूरी है, यहाँ पे भी आपने देखे हैं अभी ट्रेलर में कि 100 इयर्स ऑफ कम्युनिज्म hundred million dead. ये जो आइडियोलॉजी है, ये आइडियोलॉजी कभी डेमोक्रेटिक सेटअप में काम नहीं किए हैं। जब से ये आइडियोलॉजी दुनिया में आए, वो चाइना बोलिए, रशिया बोलिए, कंबोडिया, अल्बेनिया, कोरिया, इनको डिक्टेटरशिप की एक एक माहौल चाहिए। ये लोग फ्यूडलिज्म के साथ लड़ सकते हैं, एनार्किज्म के साथ लड़ सकते हैं, लेकिन एक डेमोक्रेटिक सिस्टम में कभी काम नहीं किए। हमारे देश में हर 20 किलोमीटर में आ, आ, कल्चर बदल जाता है, भाषा बदल जाता है, खाना बदल जाता है, लोगों की व्यवहार बदल जाता है, भगवान की पूजा करने की भगवान बदल जाते हैं। तो ऐसे एक हेटेरोजेनियस सोसाइटी में कभी ये मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट आइडियोलॉजी काम नहीं की। चाइना में एक होमोजेनियस सोसाइटी था, जहाँ पे ये लोग आए, वहाँ पे पावर में आए, करोड़ों लोगों को मार दिया जो लोग उनके साथ नहीं थे, और पावर कब्जे में ले लिए। सेम रशिया में हुआ, सेम कंबोडिया में हुआ, और आप अभी जीता जाता देख रहे हैं नॉर्थ कोरिया में। तो <clears throat> ये आइडियोलॉजी जब भारत में आए तो गरीब लोगों के लिए एक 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 लग रहा था कि गरीब लोगों के सामने कुछ एक बात करने की एक औजार मिला, गरीब लोगों की भाषा सरकार तक पहुंचने की। लेकिन जैसे ये आइडियोलॉजी की जो एक एक कण में एक एक इश्यूज है जो हम उस धीरे धीरे सामने आने लगे, और तब ये इनकी जो बाकी देश में जो उनका बोलबाला था वो थोड़ा सा कम होते होते श्रिंक करते करते सेंट्रल india में bastar में वो अटक गए। इसलिए कि bastar का दो पॉलिटिकल दो बड़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट है। आ, एक तो जो bastar जगह है वो चारों ओर इंद्रावती और गोदावरी नदी की कॉन्फ्लुएंस के वजह से उड़ीसा, महाराष्ट्र, आंध्रा चारों ओर से घिरा हुआ है। और bastar की जो छत्तीसगढ़ की सदर्न पार्ट या bastar में जो अबूझमार करके जो जंगल है, करीबन साढ़े चार हजार पाँच हजार स्क्वायर किलोमीटर की एक जंगल है, वो जंगल इतना घना है जहां पे गूगल मैप तक पहुंच नहीं सकता। तो इंडियन इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस उसके अंदर नहीं जा सकते। उसके अंदर तीन चार हजार गांव है, वहां पे जो लोग हैं वो लोग आज भी आ, भारत में भारत की डेमोक्रेसी के बारे में कोई आइडिया नहीं है उन लोगों की। उन लोग आज भी इन लोगों को माशिया बनते हैं जो डरा के धमका के पिछले पचास साल में उस जगह पे उन लोगों ने अपना अखाड़ा बना के रखा है। तो आपको जैसे मैं चाइना की बात की, रशिया की बात की, आपको जान के हैरान होगा, चाइना इतना बड़ा एक देश है, लेकिन आपको अगर मैं पूछूं चाइना की चार शहर का नाम बोलिए, आप नहीं बोल पाएंगे। अमेरिका का दस शहर का नाम बोल देंगे, क्योंकि इन लोगों की, इन आइडियोलॉजी की एक मोडस ऑपरेंडी ये है कि ये आइडियोलॉजी इतना सीक्रेसी मेंटेन करता है, ऐसे एक एनक्लेव बनाता है, एनकैप्सुलेट कर लेता है कि उनको जो सच्चाई वो बोलेंगे, जो सच्चाई वो दिखाएंगे, वो ही सच्चाई आपके पास, आप तक पहुंचेगा, आप उनके अंदर नहीं जा सकते। उस मतलब आप बिलीव करिए, मैं पिछले कई दशकों से जा रहा हूं bastar में, आज तक अबुझमाड़ जंगल की ज्यादातर हिस्से तक पहुंच नहीं पाए। जगरगुंडा करके एक जगह यहाँ पे, जगरगुंडा से भी आए हुए हैं, वहां तक मैं पहुंच नहीं पाया, कोई सिक्योरिटी फोर्स नहीं पहुंच पाता है। तो जब मुझे आ, आ, जैसे मैंने बोला कि मेरा जन्म हुआ और ये मूवमेंट की इवोल्यूशन होना शुरू हुआ, तो आप बोल सकते हैं कि मेरा इंटरेस्ट भी जगने लगा, क्योंकि ये जहां पे शुरू हुई थी बंगाल, बंगाल में ये इसका एक भयंकर रूप हम लोगों ने देखा था। मतलब घर से बच्चे निकल, मतलब पंद्रह सोलह साल के ऊपर की लड़के लड़की बाहरों चल, बाहर चले जाते थे, मतलब अपने घर में नहीं रह सकते थे। पुलिस का पर्ची पहुंच जाता था कि कल तुम्हारे बच्चों को अरेस्ट करने आएंगे। मतलब एक एक मैं बोलूंगा तो घंटों भर लग जाएगा कि मेरी फैमिली उसमें इन्वॉल्व था, तो मैं इसलिए मुझे इतना बारीकी से मालूम है। तो जब मैंने डिसाइड किया कि मैंने फिल्म बनानी है मेरी जिंदगी में, तो सबसे पहले आया कि मुझे ये bastar का कहानी बोलना है, जो पूरे india से रिजेक्ट होके एक छोटा सा जगह जहाँ पे ऑलमोस्ट दो मिलियन के आसपास पॉपुलेशन, जहाँ पे ज़्यादातर आदिवासी वनवासी है, और गरीब किसानों को एक बंधक बना के अपने जायदाद को कब्जे में रख दिए हैं, क्योंकि वहां से जो तेंदुपत्ता की उनको लेवी मिलता है, उनको वहां से जो आयरन और की वो मिलता है, इससे एक बहुत बड़ा नेटवर्क को चलाने का मौका मिलता है इन लोगों की। तो ये एकदम गर की तरह इसको रोक के रखा है कि जहां पे आज तक, आज तक आपने यहाँ पे एक कैरेक्टर देखा जो बंदूक लेके आग जला रहा है, लोगों को काट रहा है, हमारी जवानों को शहीद शहीद कर रहा है। वो जो कैरेक्टर जिसको ओरिजिनल कैरेक्टर को दिमाग में रखते हुए बनाए, पिछले 25 साल से उनको उसको पकड़ नहीं पाए इस देश की सिक्योरिटी फोर्सेस। आज भी वो लड़ाई जारी है, उसको ढूंढने की लड़ाई जारी है। अच्छी बात यह है कि पिछले 10-12 साल में bastar में रास्ता बनने की वो शुरू हुई। आज मुझे सुबह ये भाई साहब बोल रहे थे, रास्ता की क्या बात कर रहे हैं, bastar में रास्ता डमरिया पानी से नहीं, जवानों की खून से बनता है। ये भाई साहब ने अभी मुझे आधा घंटा पहले बताए। तो ये सब सुनने के बाद और bastar की जंगलों में जाने के बाद, इतना खूबसूरत एक जंगल है जहाँ पे इतने बड़ी रामायण की, रामायण में जब दंडकारण्य की आपको मेंशन मिलेगा, इतनी रिच हिस्ट्री, इतने rich education and culture. Bastar band अगर किसी ने सुने होंगे तो आप जानेंगे कि bastar की म्यूजिक कितनी रिच है, bastar की डोकरा की जो आ, कला है वो इतने रिच है, म्यूजिक इतना रिच है। आ, आ, वहाँ पे जो ये खतरनाक खेल चल रहा है, खून की खेल चल रहा है, तो मुझे एज अ फिल्म मेकर लगा कि मुझे इसके ऊपर काम करना चाहिए। मुझे साथी मिल गया अमरनाथ, जो अमरनाथ इसी मूवमेंट में अपने जौवन की, अपने यूथ की मेजर टाइम इस आइडियोलॉजी के लिए दिए। वो भी खूंखार नक्सलाइट थे, बाद में उसकी परिवर्तन हुआ और उसको लगा कि बोलना चाहिए कि यहाँ पे जवानों को जब मारा जाता है तो उसको बोला जाता है हमने कुत्ते मारे हैं। तो आ, अमरनाथ से मिले, हम लोगों ने डिसाइड किए, रिसर्च को और तेज की। वहाँ से लोकल छत्तीसगढ़ में आ, हमारे बहुत सारे साथियाँ मिले जो लोग भी कोशिश कर रहे थे कि पूरे देश में इसकी खबर पहुंचाया जाए कि bastar में आखिर हो क्या रहा है। तब जब कॉन्फिडेंस आया तब विपुल जी से मिले। विपुल जी एक सेंसिटिव फिल्म मेकर है जो केरला स्टोरी के आ, बनाने के बाद आ, आप लोगों को किसी को और वो नहीं होना चाहिए कि भारत में इस तरह की प्रोड्यूसर की आ, बहुत ही कमी है जो इतना साहस दिखा सकते हैं कि ये फिल्म बोल बना सकते हैं। क्योंकि हमारे देश में एक विडंबना ये है कि सच बोलना बहुत डिफिकल्ट है। आप सच बोलेंगे तो आपको आ, आ, रोकने के लिए, आपको डिस्क्रेडिट करने के लिए, आपको धमकाने के लिए हजारों के तादाद पे लोग खड़े हो जाएंगे। बोलने गए थे तीन लड़की की कहानी, केरल स्टोरी में तीन लड़की की कहानी बोलने गए तो दो स्टेट में फिल्म बैन ही कर दिया। बोलने लगे कि हम प्रोपागेंडा करते हैं। अरे तीन लड़की, एक लड़की अभी भी अफगानिस्तान की जेल में बंदी बंद पड़ा है। वो माँ आज भी आ, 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 अपने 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 जस्टिस के लिए वेट कर रहा है जिनकी बेटी सुसाइड की है। तो ये सारे बोलना हमारे देश में एक विडंबना है। बड़ी हैप्पी हैप्पी सा, अगर मैं किसी को डिस्क्रेडिट करना, किसी को गलत बोलना नहीं चाहता, लेकिन पंजाबी शादी, गुजराती शादी और हीरो हीरोइन की पेड़ के नीचे दौड़ना अगर सिनेमा और एंटरटेनमेंट है तो मुझे लगता है केरल स्टोरी एंटरटेनमेंट की डेफिनेशन चेंज किया है। इस देश में एंटरटेनमेंट की डेफिनेशन चेंज किया है और देश को बोला है कि हम दर्शकों के, हम दर्शकों को आप पागल मत बनाना, ये सारे नाचा गाना ओनली एंटरटेनमेंट नहीं है, ये भी स्टॉक ट्रूथ को सामने लाना भी एंटरटेनमेंट है। तो हमारी ये प्रयोग में नेक्स्ट है Bastar. And again I say that Vipul ji जैसे प्रोड्यूसर अगर और आएंगे, मुझे बहुत डाउट है कि इस देश में कितने प्रोड्यूसर की इतने ताकत है ये फिल्म बनाने के लिए। अपने मुझे मालूम है विपुल जी केरल स्टोरी के लिए कैसे कैसे पैसा ऑर्गेनाइज किया था, मुझे मालूम है। तो आ, आ, ऐसे साहस दिखाना, ऐसे करेज में आ, सारे नया न्यू एक्टर्स को लेके आना, आ, ये ये बहुत आसान काम नहीं है। और मैं आप लोगों के सामने मेरा डिमांड कर सकता हूँ कि आप लोग सेंसिबल, और आप लोगों के जैसे हमने मैंने बोला केरल स्टोरी में आप लोगों की योगदान इतना था, bastar की bastar की एम्बेसडर बनना आप लोगों की जिम्मेदारी है। ये कहानी आपको ले जाना पड़ेगा। हम 20 करोड़, 10 करोड़, 15 करोड़ पब्लिसिटी में खर्चा नहीं कर पाएंगे, हमारे पास इतने पैसे नहीं है। जितने पैसा था फिल्म बनाए, बहुत जान से फिल्म बनाए। मतलब इस इसमें देखने पता चल गया वो एक्शन बहुत है। इस एक्शन डायरेक्शन करने के लिए हमने बैंगलोर से एक चेन्नई फिल्म इंडस्ट्री से one of the best action director को लेके आए थे, जिन्होंने कांतारा और केजीएफ जैसे सक्सेसफुल फिल्म की एक्शन डायरेक्शन की है। तो हमने टेक्निकली इस फिल्म को सबसे बेहतरीन बनाने की कोशिश की है और मेरी दावा है कि हमने बनाया। और भाई साहब प्लीज जो गैलरी में बैठे हैं, मेरी रिक्वेस्ट है, ये जिम्मेदारी आपको भी बनता है, क्योंकि आप और हमारी रिलेशनशिप ही इस एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री को जिंदा रखते हैं। तो तो
क्या बात है,
Thank you.
ये फिल्म ये फिल्म की एम्बेसडर हमने बना दिया, इसको सबको दिखाना है, ये आप लोगों की जिम्मेदारी है। मुझे और कुछ नहीं बोलना है।
क्या बात, very well said.
Thank you, sir. Such a passionate reply that was. Uh, my next question is for Adaji. Uh, this, what you have done is, on the face of it, looks absolutely fantastic and phenomenal.
Thank you, sir.
And, uh, I've just seen you in Sunflower Season, and this is a 180 degree change, you know. And of course, Kerala Story was a different thing.
Thank you, sir.
So how did you internalize this character, and how much is this character connected with reality? Does it mirror somebody who was in real life, or is it just become a fanciful kind of solution for this?
Uh, firstly, thank you for, um, publicly acknowledging my work. Thank you for appreciating it. And, uh, yes, it is a 180 degree shift. Uh, neither am I the bar dancer I was in Sunflower. Neither am I Neerja Madhavan. Neerja Madhavan, though, is someone who is so aspirational, is someone who I think every girl who will watch this movie will feel that she would want to be her. Uh, the strength that she shows in situations, uh, I, I wouldn't mind even being one-fourth of her, because the strength that she shows in situations, uh, uh, that are so emotional. Like you saw the 76 jawans, uh, उनको जब मारा था, and I mean she saw it, but she held her emotional uh, strength and she didn't break down in front of everyone. So uh, that's very different from what I am in real life also. In real life, I, I think I'm quite emotional, though I try to hold in my emotions and not show them, but uh, nothing close to her strength. This heroic character, uh, मैं एक्चुअली मिली थी सी आर पी एफ लड़कियों से, एंड um, वो लड़कियाँ अगर आप मिलोगे उनसे इतनी स्ट्रांग है, उनके आईज़ में ना एक फियरलेसनेस है, डर बिल्कुल नहीं है। You can you can just see it when you look into their eyes. एक लड़की थी जो सेवन मंथ्स प्रेग्नेंट थी एंड उन्होंने बताया नहीं था because वो अपनी ड्यूटी से इतनी कनेक्टेड थी कि she wanted to do it till the day that she could possibly be there. फिर एक बार नदी पार करना था, उसको शूलेसेस बांधने थे, तो that's when people found out that she is pregnant. These girls go through, I mean यहाँ पे हमारे रियल लाइफ में थोड़ा अप्स एंड डाउन्स होता है and we feel my God the world has come to an end, but यहाँ पे what these girls go through is you can't even imagine. वो अपने बैग्स पे, बैक बैकपैक में कुछ आठ दस किलो का वज़न होता है और food, because you don't know कितने टाइम के लिए आप जंगल में रहने वाले हो। Uh, तो इंस्टेंट नूडल्स, बिस्किट्स, वो सब, because जो पेड़ है वहाँ पे वो नक्सली लोग वो पेड़ को भी पॉइजन करते हैं ताकि अगर डेस्परेशन में कुछ बहुत भूख लगी है, दो दिन से कुछ खाया नहीं और कोई फ्रूट आपने लेके आप खा लिए तो आप वो फ्रूट से मर जाओ। लीव्स के नीचे बॉम्ब्स लगे हैं कि वो एक्सप्लोड हो ताकि आपके पैर वो उड़-, उजड़ जाए। आ, तो हर जगह से you pass through a river, आप पूरे पूरे भीग चुके हो, सपोज रेनी सीजन में है पर आपको चुपचाप वहाँ रहना है। एक लड़की मुझे बता रही थी कि नोज़ रिंग और इयर रिंग्स भी नहीं पहन सकते because जब भी हम कैरेक्टर का लुक, अ, डिज़ाइन कर रहे थे तो we were saying शायद एक she said नहीं नहीं, क्योंकि जब भी मून लाइट रहता है वहाँ पे तो वो मून लाइट उनके इयर रिंग या नोज़ रिंग पे रिफ्लेक्ट होगा और फिर, अ, वो नक्सली लोग कहीं पे भी छुपे हो सकते हैं और अगर उन्होंने देखा तो वो मार देंगे। तो she said कोई भी ऐसे रिफ्लेक्टिव चीज़ मत रखो। तो even the watch, uh, Sudipto sir and Vipul sir said इतने डिटेल में जाएंगे तो even my watch doesn't have any reflective surface if you see. So, uh, we worked a lot on the character, but again, I can't, uh, I mean, nothing onto what these girls do in real life. I've tried as an actor, uh, मुझे अपने देश से बहुत प्रेम है, तो जितना मैं as an actor contribute कर सकती हूँ, uh, and ऐसी फिल्म में thank you Vipul sir and Sudipto sir for taking me in this, making me part of this, making me part of all their stories. And, uh, for me, a film, जैसे मैंने केरला स्टोरी में भी कहा था, the film is a success when the people, uh, first is a success when the people who are, uh, you know, जो जुड़े हुए हैं, जैसे I would wait for their reviews and I would really want to know आप लोगों को क्या लगा फिल्म देख के, have we done justice to it, and अगर वो हुआ है then, uh, I think हम लोग सफल है। But as an actor, that little contribution that I can do for my country, I feel in films like this. Uh.
Thank you sir.
Very, very nicely said, Adah. Uh, moving ahead, next question.
हाँ, मेरा नाम पंकज शुक्ल है। तीन सवाल हैं मेरे, एक अदा से, एक इंदिरा से, एक अमरनाथ झा से। तो अदा के पास माइक है, अदा से ही शुरू करते हैं। अदा, आप मार्शल आर्ट्स में ट्रेंड एक्टर हैं और आपने एक्शन फिल्म ये की है और काफ़ी सारा एक्शन इसमें शायद देखने को मिलेगा। तो आपका जो पर्सनल ट्रेनिंग है एक्शन की, वो कितनी इसमें काम आई है? और जो करेक्टर आप कर रही हैं वो शायद जहाँ तक मुझे याद है वो पी एस कल्लूरी थे वहाँ पे जिन्होंने ऐसा काम किया था bastar में, क्योंकि मैं bastar, दंतेवाड़ा ये सब घूमा हुआ है मेरा, मैं खुद जा चुका हूँ वहाँ पर। तो उस क्षेत्र की जो आपने कहानी कहने की कोशिश की है उसमें बताइए एक्शन कितना काम आया, एक्शन की ट्रेनिंग, और एक रियल लाइफ करेक्टर से क्या कोई रेफरेंस लिया आपने?
Uh, पंकज जी, एक्शन की ट्रेनिंग तो I think हर चीज़ में काम आती है, because action की ट्रेनिंग आपको, uh, फोकस और डेडिकेशन में ट्रेन करती है। तो इवन अगर आपको कोई कैरेक्टर प्ले करना है जिसमें शायद डांस हो या कुछ और हो या वो भी नहीं हो, पर आपका फोकस वो ट्रेन करता है, जैसे मार्शल आर्ट फॉर्म जैसे सिलम्बम, क्योंकि अगर आप सिलम्बम कर रहे हो तो आप, uh, को इतना फोकस्ड होना चाहिए कि वो, uh, लकड़ी आपके सर पे नहीं लगे। तो I think, uh, action की ट्रेनिंग यहाँ पर, uh, bastar में जो एक्शन है वो बहुत अलग किस्म का एक्शन है। लाइक uh, जैसे मैंने कमांडो में किया था एक्शन, वो हैंड टू हैंड कॉम्बैट है और वहाँ पे हमारे कैरेक्टर्स लार्जर देन लाइफ, uh, जैसे सुपर हीरो ऑलमोस्ट वैसे है, फिक्शनल uh, वर्ल्ड में है, तो वो मज़ेदार पंच लाइन्स आएँगे और, कोरियोग्राफ्ड एक्शन लाइक वो one two three four punch kick duck, ये वो सब है। इसमें जो गन्स हम लोग पकड़ रहे हैं, सुदीप्तो सर चाहते थे कि बहुत रियलिस्टिक लगे, तो छः आठ किलो के गन्स, uh, हम लोग पकड़ रहे हैं। मेरा बैक अभी तक ठीक नहीं हुआ है और मैं अभी चप्पल ही पहन रही हूँ। If you notice, मैं कोई भी इवेंट में भी जाती हूँ और खूबसूरत लहंगा भी पहन रही हूँ, मेरे नीचे में सिर्फ चप्पल, मैं हील ही नहीं पहन पा रही हूँ because, uh, he insisted कि रियल लगना चाहिए और वो स्ट्रॉन्ग लगनी चाहिए। I had to put on weight, दस किलो वज़न मैंने बढ़ाया, बट we thought कि हेल्दी तरीके से बढ़ाए because, uh, जो लड़कियां हैं वो स्ट्रॉन्ग है, it's not कि, uh, अनफिट है, बहुत ही फिट है, पर ऐसे जंगल में अगर आपको दो तीन दिन में रहना है और शायद खाना नहीं मिलेगा, you have to be strong enough to be able to combat that.
नहीं, वो दिख भी रहा है, एफर्ट आपका दिख रहा है।
तो थैंक यू सर। तो केले खाए, अलसी के लड्डू खाए और, uh, हाँ वेट ट्रेनिंग भी की मैंने ताकि मैं थोड़ी, uh, दुबली पतली नहीं लगूँ।
रियल लाइफ करेक्टर से कोई इंस्पिरेशन?
रियल लाइफ एक्चुअली बहुत सारे रियल लाइफ कैरेक्टर्स को लेके बनाया है। सुदीप्तो सर डिटेल में बताएंगे कितने परसेंटेज कौन से कैरेक्टर से, लेकिन मेरा लुक, अ, एक जन से है, अ, मेरी जो इमोशन है वो एक्चुअली बहुत सारी लड़कियों से है। एंड, uh, जैसे आप कह रहे थे, अ, अ, कल्लूरी जी से मैं, मैं उनके वीडियोस भी मैंने देखा है और कितना बोल्डली वो बात करते हैं। एंड, uh, हाँ, मैं बहुत ईजिली एनी, एनीवे इंस्पायर होती हूँ, तो इन सब कैरेक्टर से कुछ ट्रेट्स मैं बहुत सारे आईजी से भी मिली और उनके ऑफिसेज में भी मैंने देखा वो कैसे बात करते हैं। Because again, uh, सर को नहीं चाहिए था, ही सेड रियल लाइफ में आप बहुत पोलाइट हो, तो मुझे वो नहीं चाहिए, आप कमांड दे रहे हो किसी को तो वो politeness like I be like please Pankaj ji आप यहाँ, वैसे मेरा रियल लाइफ है but if I have to say Pankaj आप लेफ्ट यहाँ से जाइए, तो वो uh, सब ही put me into training classes की वॉइस मॉड्यूलेशन और डिक्शन, बट वो I think as an actor मेरा जॉब है, मेरा फ़र्ज़ है करना जितना कन्विंसिंगली हो। Thank you, आपको इसमें ही अच्छा लगा तो फिल्म में तो मतलब मैं रुकी हूँ, अब आप देखो।
Thank you so much. Indira से सवाल पूछना चाहूँगा एक। इंदिरा, आपकी मुंबई में ये पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस है एज एन एक्टर, तो बहुत बहुत बधाई आपको आज के दिन की। और आप एन एस डी ट्रेंड एक्टर हैं जहाँ तक मुझे पता है, और इस तरह के किरदार जब आपको मिलते हैं, जो रत्ना का, रत्ना कश्यप का किरदार आप कर रही हैं इस फिल्म में, उसमें कितना प्रोसेस